मस्त होंगे और अपने अपने पढ़ाई लिखाई में व्यस्त होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करना सीखेंगे जो आपके सामने दिए गए हैं, और इस तरह के क्वेश्चंस हर एक एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं, इनमें कोनो शक नहीं है। जैसे कि ऊपर लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, फाइंड मिसिंग नंबर, यानी आपको जो है इसमें लुप्त संख्या ज्ञात करना है। जैसे कि आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है, एक आपके सामने है, इस क्वेश्चन को एक बार अच्छे से पढ़ेंगे और देखेंगे कि क्वेश्चन में क्या कर रहा है। क्वेश्चन नंबर एक है, कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से आपको लुप्त संख्या यानी मिसिंग नंबर ज्ञात करना है। तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले जो क्वेश्चन दिया गया है उसको एक बार अच्छा से पढ़ेंगे, देखेंगे जी यह क्वेश्चन कैसे है और कैसे इसको घुमा रहा है। तो देखिए ना, यहाँ पे चारों तरफ संख्याएं दिए गए हैं, यहाँ पे बीच में बारह है। आपको बताना है कि अगर, अगर यहाँ पे चारों तरफ संख्या है तो बीच में जो ये प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे। और ऐसे क्वेश्चन आप देखकर एग्जाम में घबरा जाइएगा, लेकिन नहीं घबराइएगा कब, जब ऐसे क्वेश्चन का प्रैक्टिस करके जाइएगा तब। जो बच्चे मन लगाएंगे पढ़ाई में, प्रैक्टिस करके जाएंगे, ज़्यादा समय देकर जाएंगे, तो एग्जाम में जाते जाते जो क्वेश्चन एक मिनट में आना चाहिए उसको मात्र 10 से 20 सेकंड में हल करेंगे और अपने एग्जाम में सफल रहेंगे। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, समय देना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना होगा और बार बार आपको अपने आप को जांचना होगा कि हमारे पास कितना कैपेसिटी है, हम कितने क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाते हैं। ऐसे बच्चे करेंगे तो सफल होंगे, नहीं तो नहीं होंगे, इसमें कोनो शक नहीं है। जैसे कि इस वीडियो में आप लोग मात्र छः क्वेश्चन दिए गए हैं, छः क्वेश्चन में आपको जो है एक क्वेश्चन बनाना है, आप अपने आप को जो है जांच करना है कि आप कितना जानते हैं और उस छठा नंबर जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करके आपको कमेंट करना है कि आपका आंसर कितना आया है, ठीक है। और पांच जो क्वेश्चन दिए गए हैं अलग अलग है, उन पांचों क्वेश्चंस को मैं आसान तरीका से बताऊंगा, आप दो सेकंड में उड़ा देंगे, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा तब। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहला नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं कि आखिर ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आए जो, जो बीच में यहाँ पे संख्या दिया गया हो और बाहर साइड में भी संख्या दिया गया हो, तो आप इसको दो तरीका से सॉल्व कर सकते हैं। कौन कौन तरीका है उसको एक बार अच्छा से समझेंगे। देखिए सबसे पहला तरीका यह है कि ये जो ये कोना पर जो संख्या है, जैसे बारह है, सोलह है, यहाँ पे सत्रह है, तेरह है, यहाँ पे अठारह है, चौदह है, तो हम लोग इसको जोड़ेंगे या घटाएंगे, चेक करेंगे कि आखिर क्या करें कि यहाँ पे जो क्या आ जाए, बारह आ जाए। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे सोलह है, यहाँ पे बारह है, तो आप लोग अच्छा तरह से जानते हैं कि सोलह में से जब बारह को घटाएंगे तो क्या होगा, चार होगा। सोलह में से जब बारह को घटाएंगे तो क्या होगा, चार होगा, लिखेंगे यहाँ पे चार। अब देखिए यहाँ पे है अठारह और चौदह, तो जब अठारह में से चौदह को घटाएंगे तो क्या होगा, चार होगा ना, तो यहाँ पे लिख देंगे फिर एक और चार, प्लस दे देंगे और लिखेंगे चार। फिर यहाँ पे सत्रह और तेरह है, तो आप जानते हैं अच्छा तरह से कि सत्रह में से तेरह को घटाएंगे तो क्या होगा, चार होगा, यानी तीन गो चार हो गया, तो चार चार आठ चार बारह, तीनों चार को जोड़ेंगे तो क्या होगा, बारह होगा। तो देखिए ना यहाँ पे बारह है, तो एकदम एकदम सौ परसेंट गारंटी है कि जैसे इसको हल किए हैं वैसे ही इसको हल करेंगे, एमे कोनो शक नहीं है। तो चलिए देखते हैं इसको और इसको घटाने पर कितना आ रहा है, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, तेईस में से अठारह को घटाएंगे। तो जब आप तेईस में से अठारह को घटाइएगा तो तेरह में से आठ गया, तीन में से आठ नहीं ना घटेगा, तो हासिल लेगा इससे, तो तेरह में से आठ गया पाँच और एक एक खत्म हो जाएगा। यानी जब आप तेरह में से आठ को घटाएंगे तो कितना होगा, पाँच होगा, यहाँ पे लिखेंगे पाँच। इसको तो घटा लिए, अब इस पे आते हैं पच्चीस और बीस में। जब आप पच्चीस में से बीस घटाइएगा तो क्या होगा, पाँच होगा, तो लिख लीजिए पाँच। फिर यहाँ पे चौबीस और उन्नीस के पास आएंगे, चौबीस में से उन्नीस को घटाइएगा तो क्या होगा, पाँच होगा, तो फिर यहाँ पे एक और लिख लेंगे पाँच, यानी तीन को पाँच हो गया, तो पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह। तो हमें कोनो शक नहीं है कि यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह पर क्या भराएगा, क्या भराएगा, क्या भराएगा, पंद्रह भराएगा। तो अब देखेंगे ऑप्शन नंबर सी है पंद्रह यहाँ पे। इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर सी, यही जो है आपका राइट आंसर होगा। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने दिया जाए तो आप उसको दो सेकंड में बना सकते हैं। मैं तो आपको समझाया हूं इसलिए थोड़ा समय लग गया है, आप आसानी से इसको हल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो क्या है। क्वेश्चन नंबर दो जो है इससे अच्छा, इससे बेहतर अलग तरीका से है, इसको सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, क्वेश्चन नंबर दो क्या है, इसको एक बार अच्छा से देखेंगे और आसानी से इसको समझेंगे, सॉल्व करेंगे। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है नौ, ग्यारह, तेरह, नब्बे, एक सौ बत्तीस, तो आपको बताना है कि यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे। तो जब भी आपके सामने ऐसा क्वेश्चन आए तो आप आसानी से बना सकते हैं, दो से दस सेकंड में बना सकते हैं, ठीक है। लेकिन कब, जब प्रैक्टिस करके जाएंगे तब। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दो, दो ही तरीका बना, बताएंगे जो आप आसानी से बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे इसके सामने वाले संख्या को दिया, देखा जाता है, जैसे यहाँ पे ग्यारह है तो हम सामने देखेंगे कि एक सौ बत्तीस कैसे आया है, यहाँ पे नौ है तो इसके सामने देखेंगे कि नब्बे कैसे आया है। इन दोनों को जान जाएंगे ना तो हई आसानी से निकल जाएगा कि यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है क्या भरे जाएंगे। तो देखिए ना, यहाँ पे नौ ग्यारह के सामने क्या है, एक सौ बत्तीस है। तो ग्यारह में क्या करें कि एक सौ बत्तीस आ जाए। यदि आप ग्यारह का स्क्वायर करते हैं, स्क्वायर का मतलब होता है कि ग्यारह गुना ग्यारह, इसी को दो बार गुना करते हैं तो कितना होता है एक सौ इक्कीस, जबकि यहाँ पे दिया गया है एक सौ बत्तीस। तो हम लोग क्या करेंगे, जिसका स्क्वायर किए हैं उसी को एम ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे। तो जब जोड़ेंगे तो जानते हैं कितना होगा, देखिए ना, एक एक दो हो जाएगा, दो एक तीन हो जाएगा, एक एक हो जाएगा, यानी ग्यारह का स्क्वायर करके ग्यारह को जोड़े तो एक सौ बत्तीस आया। उसी तरह हम लोग इसको जो है देखेंगे, जैसे इसको सॉल्व किया ना ऐसे ही इसको करेंगे, अगर हो गया तो समझिए कि यह इसी तरह होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, नौ का वर्ग करेंगे, नौ का वर्ग करेंगे, नौ का स्क्वायर करेंगे तो इक्यासी होगा। अब हम लोग क्या समझे कि जिसका वर्ग कर रहे हैं उसी को इसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे, जोड़ेंगे। तो इक्यासी में नौ को जोड़ेंगे तो कितना होगा, नब्बे होगा। एमे कोनो शक नहीं है। तो देखिए नब्बे आ गया, यानी उसको स्क्वायर करके उसी को उसमें जोड़ देना है। तो अब हम लोग तेरह का स्क्वायर करके और जोड़ के चेक करते हैं कि कितना यहाँ पे आ रहा है। तो जब आप तेरह का स्क्वायर करेंगे, तेरह का वर्ग करेंगे तो तेरह तेरह कितना होता है, एक सौ उनहत्तर होता है। आप याद करके जाइएगा, ये नहीं कि अब अलग गुना करने लगे तो खेलते रह जाइएगा, एग्जाम में सफल नहीं हो पाइएगा, ठीक है। अब एक सौ उनहत्तर में हम लोग क्या जोड़ेंगे, तेरह को जोड़ेंगे, जैसे कि हम लोग पहले देखे हैं। तो नौ तीन बारह का दो हो जाएगा, हासिल एक, छः एक सात एक आठ हो जाएगा और एक का एक हो जाएगा। यानी एक सौ उनहत्तर में जब जोड़ेंगे तेरह को तो कितना होगा, एक सौ बेरासी। अब हम लोग देखेंगे ऑप्शन में एक सौ बेरासी है कि नहीं, तो देखिए ना ऑप्शन नंबर सी जो है एक सौ बेरासी है। यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है एक सौ बेरासी भरे जाएंगे, यही जो है इसका राइट आंसर होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दो को तो हल कर लिए, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है।
क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने दिया गया है, यह बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। आप किसी भी तरह के सरकारी नौकरी की तैयारी करते हो तो ऐसे वीडियो को आपको नहीं छोड़ना चाहिए। आप समय देंगे सफल होंगे, समय नहीं देंगे सफल नहीं होंगे, इनमें कोनो शक नहीं है। तो देखिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आए तो आप एक ही चीज देखेंगे कि बीच वाला जो संख्या है, अंक है, ये कैसे आएगा। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, ये साइड वाला जो अंक संख्या दिए गए हैं इसमें हम लोग सोचेंगे कि जोड़ें कि घटाएं कि आखिर क्या करें कि इसके बराबर आ जाए। तो जोड़ने घटाने गुना करने से तो नहीं होगा एम ए, अगर डायरेक्ट इसमें छः और चार को जोड़ेंगे हो जाएगा दस, जबकि यहाँ पे जीरो है। तो आखिर कैसे करेंगे? हाँ, यदि हम लोग यहाँ पे सात है, यहाँ पे चार है, ऊपर नीचे हम लोग कर सकते हैं, कोनो शक एम ए कोनो दिक्कत नहीं है। जैसे यहाँ पे चार है, यहाँ पे सात है, जब दोनों को जोड़ेंगे तो सात चार कितना होता है, ग्यारह होता है। हमेशा याद रखिएगा, सात चार क्या होता है, ग्यारह होता है। या आप इसको इस तरह आसानी से भी कर सकते हैं, इधर से ठीक रहेगा, पाँच और छः को जोड़ेंगे तो हो जाएगा ग्यारह, ठीक है, और चार और सात को जोड़ेंगे तो हो जाएगा ग्यारह। अब ग्यारह में से ग्यारह को घटाएंगे तो जीरो होगा कि नहीं? अब देखिए ना, हमें जीरो है, है। उसी तरह से हम लोग जैसे इसको किए ना, ऐसे ही इसको करेंगे। अगर ऐसा आ गया तो समझिए, ऐसा आ गया तो समझिए कि इसमें भी वैसा ही होगा। और जब हम लोग ऐसा करेंगे तो प्रश्नवाचक चिन्ह पर क्या भरे जाएंगे, आसानी से आप निकाल सकते हैं, इनमें कोनो शक नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको इसको जोड़ के और इसको इसको जोड़ के घटा दिए। तो हम लोग सात और छः को जोड़ेंगे तो सात और छः जब जोड़ेंगे तो कितना होता है, सात छः तेरह होता है, ठीक है। अब देखिए, अब इसको और इसको जोड़ेंगे तो आठ और चार को जोड़ेंगे तो बारह हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बारह। अब तेरह में से बारह को घटा देंगे, जैसे कि यहाँ पे इन दोनों को जोड़ के क्या किए हैं, घटाए हैं, उसी तरह इसमें आठ और चार को घटा देंगे बारह हो जाएगा, और इसमें से तेरह में से बारह घटाएंगे हो जाएगा एक। देखिए ना, हमें बीच में एक है, तो जब दोनों इस तरह से हुआ तो तीसरा भी इसी तरह से होगा, हमें कोनो शक नहीं है। यानी इन दोनों को जोड़ के, इन दोनों को जोड़ के घटा देंगे, जो आएगा घटाने के बाद वहीं इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब देखिए ग्यारह और दो को जोड़ेंगे तो क्या होगा, बारह तेरह, तेरह हो जाएगा। अब दो और जीरो, दो और जीरो को जोड़ेंगे तो दो ही होगा, और इसमें से दो को क्या करेंगे, घटा देंगे। जब तेरह में से दो को घटाएंगे तो क्या होगा, ग्यारह होगा। तो ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह बीच में दिया गया यहाँ पे क्या भरे जाएंगे, ग्यारह भरे जाएंगे। अब देखेंगे कि ऑप्शन में ग्यारह है कि नहीं, होगा ही होगा, इसमें कोनो शक नहीं है। तो देखिए ना, ऑप्शन नंबर डी में जो क्या है, ग्यारह है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर होगा, इसमें कोनो शक नहीं है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या है। वीडियो को आप देखते रहेंगे, लास्ट में आपको क्वेश्चन नंबर छह दिया जाएगा, जिसको आप बनाकर हल करके अपने आप को जांच कर सकते हैं कि आपके अंदर कितना क्षमता है समझने के लिए और एग्जाम में पास होने के लिए, ठीक है। तो इसमें समय देंगे, सफल होंगे, हमें कोनो शक नहीं है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन हो गया, क्वेश्चन नंबर चार पे चलते हैं कि क्वेश्चन नंबर चार क्या है। क्वेश्चन नंबर चार जो है यह बहुत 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 very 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 important है, क्योंकि हर एक एग्जाम में इसमें से दो चार छः आठ दस मतलब पूछे ही पूछे जाते हैं। और आप लोग अच्छा तरह से जानते हैं कि एग्जाम में एक एक नंबर बहुत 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 इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसलिए ऐसे वीडियो को, ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करके ही एग्जाम में बैठे, एकदम गारंटी है कि आप सफल होंगे, एमे कोनो शक नहीं है, लेकिन कब, जब समय देंगे तब। तो चलिए ना देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर चार को कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे चार दो पाँच तीस तीन तीन एक छः पाँच छः और यहाँ पे छियासठ है। आपको बताना है कि हई जोन बीच में इधर प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे क्या भरे जाएंगे। तो जब भी आपके सामने ऐसा क्वेश्चन आए, यहाँ पे दिया गया हो और ऊपर से नीचे जब हम लोग बढ़े, ऊपर से नीचे यहाँ पे, तो नीचे जब ज्यादा संख्या हो तो हम लोग इसको ऐसे सॉल्व करेंगे, और इस साइड में अगर ज्यादा हो तो हम लोग इसको ऐसे सॉल्व करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि नीचे जो है क्या है, ज्यादा संख्या दिया गया है, तो इसको हम लोग ऐसे सॉल्व करेंगे। अब हम लोग सोचेंगे कि आखिर क्या करें कि यहाँ पे ये नीचे वाला तीस छियासठ छः छियासठ आ जाए। यदि हम लोग चार और दो को जोड़ेंगे तो छः, छः और पाँच को जोड़ेंगे तो हो जाएगा ग्यारह, नहीं हो पाएगा, ठीक है। अगर गुना करते हैं चार दूना आठ तो आठ पच्चीस चालीस हो जाएगा। हाँ, यदि हम लोग यहाँ पे करते हैं चार और दो को जोड़ते हैं तो चार दो कितना होता है, छः होता है, चार अब प्लस दो हो जाएगा, कितना हो जाएगा, छः होता है। यहाँ पे चार और दो को जोड़ने पर छः आया, गुना करते हैं पाँच में तो हो जाएगा, गुना पाँच करेंगे तो हो जाएगा तीस। अब देखिए ना नीचे यहाँ पे तीस दिया गया है, तो जैसे इसको हम लोग किए हैं वैसे ही इसको चेक करेंगे और देखेंगे कि छः आ रहा है कि नहीं। अगर आ गया तो समझिए कि इसको इसी तरह से हल करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या किए हैं, इन ऊपर वाला दोनों को जोड़े हैं, यानी तीन और तीन को जोड़ेंगे तो हो जाएगा छः, और इससे गुना किए हैं ना तो इससे भी क्या करेंगे, गुना करेंगे, तो छः गुना एक बराबर क्या हो जाएगा, छः होगा। देखिए ना यहाँ पे नीचे छः दिया गया है तो एकदम इसी तरह होगा, इसमें कोनो शक नहीं है। जैसे इसको जोड़ के और गुना किया ना वैसे ही ये तीसरा नंबर जो है इसको करेंगे। तो कैसे करेंगे, एक बार इसको अच्छा से समझ लेंगे। जैसे कि यहाँ पे छः पाँच और छः है, तो सबसे पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, जोड़े हैं, पाँच और छः हो जाएगा ग्यारह। यहाँ पे है प्रश्नवाचक चिन्ह और यहाँ पे दिया है छियासठ, तो ग्यारह में हम कौना संख्या से कौना अंक से गुना करें कि छियासठ आ जाए, तो क्या होगा, छः होगा, क्योंकि हम लोग अच्छा तरह से जानते हैं कि जब हम लोग ग्यारह गुना छः करेंगे तो हो जाएगा छियासठ। यानी यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे हम लोग क्या भरेंगे, छह भरेंगे। अब देखेंगे ऑप्शन नंबर में है कि नहीं, हाँ ऑप्शन नंबर सी में जो है क्या है, छियासठ है, तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि सी में छह दिया गया है और यहाँ पे छह भरे जाएंगे। एक लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पांच, इसको सॉल्व करेंगे और क्वेश्चन नंबर छह आपके लिए पेश किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पांच भी बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, क्योंकि यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा भी है, चाहे वह छोटा से छोटा एग्जाम हो, बड़ा से बड़ा एग्जाम हो, ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक है, आठ है, यहाँ पे सत्ताईस है, तो यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे आपको बताना है। तो देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले तो आप यहाँ पे शुरू से शुरू कीजिएगा, यानी इस तरह जो है आप लोग देखिएगा कि आखिर जो है यहाँ पे एक के बाद आठ कैसे आया है, ठीक है। तो देखिए एक गुना आठ करेंगे तो आठ हो जाएगा और आठ में क्या करेंगे सत्ताईस आ जाए। तो ऐसे क्वेश्चन को आप जोड़ घटाव वर्ग घन करके चेक कर सकते हैं। तो चलिए एक बार हम लोग वर्ग करके यानी स्क्वायर करके चेक कर लेते हैं। यदि हम लोग एक का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, एक होगा। दो का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, दो दूना चार होता है, होता है ना, तो चार होगा। लेकिन यहाँ पे दिया गया है आठ, तो चलिए एक बार तो हम लोग क्या किए, वर्ग करके देखें। अब एक बार इसका घन करके देखते हैं, यानी क्यूब करके देखते हैं। तो जैसे एक का पावर तीन, इस ये जो है घन बोला जाता है, क्यूब बोला जाता है। तो एक गुना एक गुना एक तीन बार करेंगे तो एक होगा, क्योंकि एक में कितना ही बार गुना करिएगा एक से तो एक ही होता है। अब देखिए, अब दो का हम क्यूब करेंगे, दो का घन करेंगे तो दो का पावर तीन का मतलब होता है दो गुना दो गुना दो कितना बार, तीन बार, तो दो दूना चार, चार दूना आठ। देखिए ना होते गया। अब यहाँ पे तीन का अगर हम लोग घन करते हैं, क्यूब करते हैं, तो तीन तीन नौ, नौ तीन का सत्ताईस। तो यह आपको आसानी से हल कर पाएंगे आप। जब एक का जो है क्यूब किए तो एक आया, एक है, दो का क्यूब किए तो आठ आया, आठ है, तीन का क्यूब किए तो सत्ताईस आया, यहाँ पे सत्ताईस है। तो हमें कोनो शक नहीं है कि यहाँ पे क्या करेंगे, यानी यहाँ पे क्या करेंगे इसके अनुसार चार का जो है क्यूब करेंगे, चार का घन करेंगे। तो जब आप चार का घन करेंगे यानी चार गुने चार गुने चार करेंगे तो चार चौका सोलह, सोलह चौका चौसठ होता है। यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है क्या भरेंगे, चौसठ भरेंगे। आपका जो है ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर है। ऐसे क्वेश्चंस को एक बार अच्छा से देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन में जो है यहाँ पे सात दिया गया है, यहाँ पे पंद्रह है, यहाँ पे इकतीस है, यहाँ पे तिरसठ है, यहाँ पे और यहाँ पे है एक सौ सत्ताईस। तो आपको बताना है कि यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है आखिर यहाँ पे क्या भरे जाएंगे। तो थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे, आसानी से इसको बना पाएंगे। देखिए यदि हम यहाँ पे सात और पंद्रह को जोड़ते हैं तो सात प्लस पंद्रह हो जाएगा आपको पंद्रह पाँच बीस दो बाईस, जबकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे नीचे इकतीस दिया गया है, उसके बराबर नहीं होगा, घटाने पर भी नहीं होगा। और सात गुना पंद्रह यदि हम लोग करते हैं, सात गुना पंद्रह तो कितना हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। पंद्रह जो है यहाँ पे सात में गुना करेंगे तो इकतीस से ज्यादा हो जाएगा। तो आखिर ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, इसको जो है बहुत ही अच्छा तरीका से सॉल्व करेंगे, थोड़ा सा दिमाग का यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे सात है, यदि हम लोग करते हैं सात गुना दो तो क्या हो जाएगा, सात गुना दो चौदह हो जाएगा। यहाँ पे क्या दिया गया है पंद्रह, तो क्या करेगी पंद्रह हो जाएगा। तो सात गुना दो प्लस वन करेंगे तो क्या हो जाएगा, पंद्रह होगा। अब आप लोग सोचेंगे कि कैसे हम लोग जानेंगे कि आखिर इसमें सात गुने दो ही करेंगे, कैसे जानेंगे। तो इसीलिए हम बार बार कहते हैं कि ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको प्रैक्टिस करके ही जाना होगा एग्जाम में, तभी आप सफल हो पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे सात गुना दो प्लस एक किए तो हो गया पंद्रह। अब हम लोग उसी तरह इसमें जो है देखेंगे कि पंद्रह गुना दो प्लस एक करने पर इसके बराबर आ रहा है कि नहीं। तो आप जानते हैं कि पंद्रह गुना दो जब करेंगे, पंद्रह में जब दो से गुना करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, पंद्रह गुना दो करेंगे तो हो जाएगा आपको कितना, तीस। और पहले वाले में हम लोग सात गुना दो करके एक जोड़े थे तो हुआ था पंद्रह। उसी तरह पंद्रह गुना दो करके एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा इकतीस। देखिए ना यहाँ पे इकतीस दिया गया है। इसी तरह एक एक करके चेक करेंगे, यहाँ पे दो तो मिल गया, अब तीसरा को देखेंगे मिल रहा है कि नहीं, यानी यहाँ पे इकतीस गुना दो करेंगे, क्या करेंगे, इकतीस गुना दो अब प्लस एक करेंगे, सभी में दो से गुना और एक को जोड़ते गए हैं तो इकतीस गुना कितना होता है, इकतीस दूना होता है बासठ, और बासठ में जब एक को जोड़ेंगे तो हो जाएगा तिरसठ। तो देखिए ना यहाँ पे तिरसठ है, है एकदम इसी तरह होगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, तिरसठ गुना दो प्लस एक करेंगे। क्या करेंगे, जैसे ऊपर वाले को किए हैं वैसे ही इसको करेंगे, यानी तिरसठ गुना दो, सब में दो से गुना किए हैं और एक को क्या किए हैं, जोड़े हैं। तो तिरसठ गुना दो जब हम लोग करेंगे तो क्या होगा, दो तिहाई छह, दो छह के बारह, एक सौ छब्बीस हो जाएगा। और सभी में एक को जोड़े हैं तो इसमें एक जोड़ेंगे प्लस एक करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ सत्ताईस होगा। अब देखिए ना यहाँ पे एक सौ सत्ताईस है, यहाँ एकदम यहाँ पे एक सौ सत्ताईस है, तो इसमें कोनो शक नहीं है। इसको क्या करेंगे, दो गुना करके एक जोड़ देंगे। तो उसी तरह हम लोग एक सौ सत्ताईस का दो गुना करेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, एक सौ सत्ताईस का दो गुना, यानी एक सौ सत्ताईस गुना दो, और सभी का दो गुना करके क्या करते हैं, एक को जोड़ते हैं, वैसे ही ना किए हैं, तो एक प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, दो सत्ते चौदह का चार हासिल एक, दो दूना चार एक पांच हो जाएगा, और यहाँ पे दो एक कम दो, यहाँ पे दो एकम दो हो जाएगा, इसमें हासिल नहीं बचा था। दो सौ चौवन हो गया, और प्लस एक जब करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका दो सौ हो जाएगा पचपन, क्या हो जाएगा दो सौ पचपन हो जाएगा। यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे, दो सौ पचपन। अब हम लोग देखेंगे कि ऑप्शन में दो सौ पचपन है कि नहीं, यहाँ पे एकदम होगा, ये में कोनो शक नहीं है। तो देखिए ना ऑप्शन नंबर डी में जो है दो सौ पचपन है, यही जो है इसका राइट आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो क्या है। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, क्वेश्चन नंबर दो में जो है चारों तरफ संख्याएं दिए गए हैं, जैसे सोलह एक नौ चार, और बीच में भी संख्याएं दिए गए हैं। तो जब भी आपके पास ऐसे क्वेश्चन आए, सामने ऐसे क्वेश्चन आए, तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि आखिर जो ये बीच वाला दस है कैसे आएगा, यह बीच वाला सत्ताईस है यह कैसे आएगा, उसी के हिसाब से ये बीच वाला जो प्रश्नवाचक चिन्ह है इस पे जो है भरे जाएंगे। इन चारों ऑप्शंस में से चेक करेंगे कि कैसे होगा। तो सबसे पहले हम लोग एक बार क्या करेंगे, जो चारों तरफ संख्याएं दी गई है, जैसे यहाँ पे सोलह है, एक है, नौ है, चार है, इसको एक बार जोड़ेंगे। तो सोलह और नौ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह चार बीस पाँच पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, ये तो पहले ही आपको मालूम हो जाएगा यह जो है दस से ज्यादा होगा, हो-, होगा कि नहीं, क्योंकि सोल-, सोलह और नौ को जोड़ेंगे तो हो जाएगा पच्चीस, जबकि यहाँ पे दिया गया है दस, तो यह ऐसे नहीं होगा। तो फिर थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लाएंगे और देखेंगे कि देखिए ना यहाँ पे सोलह दिया गया है, सोलह किस चीज का वर्ग होता है, हम आपको पहले ही बताए हैं कि ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जोड़ घटाव गुना वर्ग घन सब तरह से कोशिश करते हैं, अपने दिमाग का यूज करते हैं। तो जैसे यहाँ पे सोलह है तो सोलह का चीज का वर्ग है, किस संख्या का वर्ग है, चार का वर्ग है, सोलह चार का वर्ग है कि नहीं। उसी तरह यहाँ पे नौ है तो नौ किसका वर्ग है, तीन का वर्ग है, तीन तिहाई नौ होता है ना, वर्ग का मतलब तीन का वर्ग होगा तीन गुना तीन, उसी में गुना करते हैं। अब चार किसका वर्ग है, दो का वर्ग है। उसी तरह एक किसका वर्ग है, एक का वर्ग है, क्योंकि एक गुना एक करेंगे तो एक होगा। अब हम लोग एक बार इसको वर्ग कर लिए, अब इसको जोड़ेंगे, जैसे चार और तीन कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, फिर दो जोड़ेंगे सात दो नौ और एक जोड़ेंगे दस। देखिए ना सबका जो है सोलह का वर्गमूल चार है, क्योंकि चार का वर्ग सोलह होता है और सोलह का वर्गमूल चार होता है। तो इसी तरह करके इसको जोड़े हैं, चार तीन सात दो नौ एक दस हुआ है, तो देखिए बीच वाला दस आ गया। उसी तरह से हम चेक करेंगे कि यह जो है दूसरा नंबर हो रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ पे चौसठ है, चौसठ जो है आठ का वर्ग है, है कि नहीं? यहाँ पे सौ है, सौ किसका वर्ग है? दस का वर्ग है। फिर उसी तरह यहाँ पे सोलह है, सोलह किसका वर्ग है? चार का वर्ग है, क्योंकि चार गुने चार, चार चौका सोलह होता है। यहाँ पे है पच्चीस, पच्चीस किसका वर्ग है? पांच का वर्ग है। यहाँ पे पच्चीस पांच का वर्ग है। तो जैसे इसमें सभी को जोड़े हैं वैसे ही इसको जोड़ के चेक करेंगे कि सत्ताईस आ रहा है कि नहीं। तो आठ और दस कितना होता है? अठारह, अठारह चार बाईस और बाईस और पांच जोड़ेंगे तो हो जाएगा सत्ताईस। देखिए ना, दोनों जो है सेम इसी तरह से आ रहा है, तो यहाँ कोनो शक नहीं है। तीसरा भी इसी तरह होगा, इसमें कोनो जो है शक नहीं है। तो यहाँ पे दो सौ छप्पन दिया गया है, दो सौ छप्पन है ना, इसको एक बार अच्छा से सॉल्व कर लेते हैं इन सबको मिटाकर। यहाँ पे क्या है? दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन किसका वर्ग होता है? पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस होता है, सोलह सोलह दो सौ छप्पन। देखिए एक से बीस तक कम से कम आप लोग वर्ग याद रखिएगा, जैसे दो दूना चार, दो का वर्ग चार, चार का वर्ग सोलह, तीन का वर्ग नौ, इस तरह याद रखिएगा, नहीं तो गुना करते रह जाइएगा ना, सारा खेल खत्म हो जाएगा, समय निकल जाएगा, आगे आप रह जाएंगे पीछे। तो दो सौ छप्पन यहाँ पे दिया गया है, तो यह होगा सोलह का, क्योंकि सोलह सोलह दो सौ छप्पन होता है। एक सौ चौवालीस है तो ग्यारह ग्यारह एक सौ बाईस, बारह बारह एक सौ चौवालीस, यानी बारह का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा एक सौ चौवालीस। यहाँ पे चौसठ है तो आठ का वर्ग होता है चौसठ, यहाँ पे छत्तीस है तो छह का वर्ग होता है छह एक छत्तीस। अब हम लोग क्या करेंगे, सबको जोड़ेंगे जैसे इसमें और इसमें किया है, तो सोलह और बारह को जोड़ेंगे तो कितना होगा, यहाँ पे सोलह और बारह यानी छह दो आठ हो जाएगा और एक एक दो अट्ठाईस हो जाएगा। फिर अट्ठाईस में आठ जोड़ना है, अट्ठाईस में क्या जोड़ना है, आठ को जोड़ देना है, तो आठ आठ सोलह का छह हासिल एक दो एक तीन छत्तीस हो जाएगा। चाहे फिर छत्तीस में इधर छह है उसको जोड़ेंगे तो छत्तीस और छह कितना होता है आपको बयालीस होता है। आप जोड़कर चेक कर सकते हैं, छत्तीस और चार चालीस और दो बयालीस। तो इस यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे क्या भरे जाएंगे, बयालीस भरे जाएंगे, जो आपका ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर है। और एक बात को मैं आपको याद दिला दूं कि मैंने इस वीडियो से पहले बोला है, इस, इसको बनाने से पहले, कि इस वीडियो में हम लोग इस तरह के छह क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो अभी दो ही, ही हुआ, आप याद रखिएगा इस बात को। जब आप याद रखेंगे कि छह क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आप छोड़ के नहीं जाइएगा। और आपके लिए यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, यदि आप मन से तैयारी करते हो तब, नहीं तो, नहीं तो अगर खेल कर रहे हैं तो कोनो बात नहीं है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। इसको एक बार अच्छा से पढ़ेंगे बिना घबराए, क्योंकि सभी क्वेश्चन आसान होते हैं, आप पहले ही घबरा जाएंगे तो परेशान हो जाएंगे। और देखिए क्वेश्चन नंबर तीन क्या है, कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या यानी मिसिंग नंबर आपको ज्ञात करना है। तो जब भी क्वेश्चन आपके सामने ऐसा आए जहां पे सभी संख्याएं दी गई रहे, जैसे यहाँ पे छह है, आठ है, नौ है, तेरह है, दस है, चौदह है, तीन है, एक है, और यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, इस प्रश्नवाचक चिन्ह पे इन चारों ऑप्शंस में से क्या भरे जाएंगे आपको बताना है, वो भी आसानी से मात्र दो सेकंड में। तो देखिए हम आपको समझा रहे हैं इसलिए थोड़ा ज्यादा समय लग रहा है, लेकिन आप यदि ऐसे प्रैक्टिस करके जाएंगे ना तो देखते देखते आप आसानी से टिक लगा देंगे। देखिए जब ऐसे क्वेश्चन दिए जाए तो इसको जोड़ेंगे, घटाएंगे, गुना करके चेक करेंगे कैसे हो रहा है। जैसे यहाँ पे तेरह और तीन है, इसको जोड़ेंगे तो इसके बराबर नहीं आएगा, या इधर से जोड़ेंगे तो इसके बराबर नहीं आएगा, गुणा करेंगे तो ज्यादा हो जाएगा, इसको भी ऐसे करेंगे तो ज्यादा हो जाएगा, नहीं हो पाएगा, यानी किसी के बराबर भी यह नहीं हो पाएगा। जैसे ये चौदह एक पंद्रह हो जाएगा, दस चौदह जोड़ेंगे तो इसके बराबर नहीं आएगा। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन है जो बिल्कुल अलग हो तो आप एक बार उसको क्या करेंगे, आसानी से सबको ऐड करेंगे। ऐड करेंगे मतलब यहाँ पे नौ, तेरह और तीन को जोड़ेंगे, दस, चौदह और एक को जोड़ेंगे, देखेंगे कि दोनों को जोड़ने पर सेम आ रहा है कि नहीं। तो अगर सेम आ गया तो समझिए कि यह जो है इसी तरह बनेगा, सबका जो है योगफल यानी सबको जो है जोड़ेंगे। चलिए जो जोड़कर एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे है नौ, फिर प्लस क्या है, तेरह है तो तेरह करेंगे, फिर प्लस क्या है, तीन है तो तीन करेंगे। अब इसको एक बार जोड़ेंगे, नौ और तेरह को जोड़ेंगे कितना होगा, तेरह सात बीस दो बाईस और तीन पच्चीस हो जाएगा, हो जाएगा, हमें कोनो शक नहीं है। तो जैसे इसको किया है ना वैसे इसको करेंगे, यानी दस प्लस चौदह प्लस एक, ऐसे करने पर कितना होगा, दस और चौदह चौबीस होगा और एक पच्चीस, तो यहाँ पे हो जाएगा पच्चीस। दोनों को जोड़ने पर पच्चीस आ रहा है। तो जैसे हम लोग इन दोनों को किए हैं, यानी इन दोनों को जैसे किए हैं उसी तरह हम लोग इसको करेंगे, आसानी से आपका आंसर आपके सामने प्रकट हो जाएगा, यानी आ जाएगा। तो देखिए छह और प्लस आठ, इन दोनों को जोड़ेंगे और जोड़ने के बाद हम लोग देखेंगे कि आखिर इसमें कितना और जोड़ दें कि पच्चीस के बराबर आ जाए। तो छह और आठ कितना होता है, चौदह होता है। तो चौदह में यदि हम लोग दस जोड़ेंगे तो होगा चौबीस, तो कितना जोड़ेंगे, ग्यारह जोड़ेंगे, क्योंकि ग्यारह जोड़ेंगे तब ना जाके होगा पच्चीस। तो यहाँ पे क्या जोड़ने पर पच्चीस आया, ग्यारह, यानी यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे, ग्यारह। अब देखेंगे ऑप्शन में ग्यारह दिया गया है कि नहीं, दिया गया ही होगा क्योंकि यह ऐसा क्वेश्चन ऐसे ही सोल्व करते हैं। देखिए ना ऑप्शन नंबर बी में जो है ग्यारह आंसर जो है ऑप्शन दिया है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ग्यारह। ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व करेंगे आसानी से। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या है। क्वेश्चन नंबर चार क्या है, आप याद कीजिए कि हम लोग ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं कि नहीं। तो हम लोग क्या सीखे हैं, हम लोग यही सीखे हैं कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आए जिसमें चारों तरफ से संख्याएं दिए गए रहते हैं तो हम लोग सबसे पहले कोशिश करेंगे, देखेंगे कि बीच वाला जो संख्या है पंद्रह तीस कैसे आया है, आखिर इन सभी में हम लोग क्या करें कि इसके बराबर आ जाए, इसके बराबर आ जाए। यदि हम लोग यह जान लेंगे ना तो यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे हम लोग आसानी से जान लेंगे, मात्र दो ही सेकंड में इसको हल कर पाएंगे। तो कैसे जानेंगे, सबसे पहले हम लोग इसको ऐड करके चेक करते हैं। तो तीन और दो को जब हम लोग जोड़ेंगे तो हो जाएगा पांच, पांच यानी तीन दो पांच, पांच एक छह हो जाएगा जोड़ेंगे तो छह और एक सात हो जाएगा जोड़ेंगे तो। यदि गुना करते हैं तो तीन दूना छह, छह एकम छह, छह नहीं हो पाएगा। तो एक बार इसको वर्ग करके चेक कर लेते हैं। जैसे कि हम आपको पहले ही बताए हैं कि हर तरह से चेक करेंगे फटाफट। यदि हम लोग तीन का वर्ग करते हैं तो तीन तिहाई नौ होता है, होता है कि नहीं। उसी तरह यहाँ पे दो है, दो का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा चार। वर्ग का मतलब होता है कि उसी संख्या में उसी से गुना करते हैं। उसी तरह एक का वर्ग एक गुना एक यानी एक हो जाएगा, फिर एक का वर्ग एक होगा। अब सबको हम लोग ऐड करेंगे, जोड़ेंगे तो नौ अब प्लस चार तेरह हो जाएगा, तेरह एक चौदह, चौदह एक पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह है कि नहीं है। इसी तरह से हम लोग चेक करेंगे इसको कि तीस आ रहा है कि नहीं। तो एक का वर्ग होता है एक, तीन का वर्ग होता है नौ, चार का वर्ग होता है सोलह और दो का वर्ग होता है चार। हम लोग जोड़ेंगे इसको, एक और नौ जोड़ेंगे यानी एक और नौ को जोड़ेंगे तो हो जाएगा दस, दस और सोलह को जोड़ेंगे तो दस और सोलह कितना होता है छब्बीस, छब्बीस में चार को जोड़ेंगे तो हो जाएगा तीस। एमे कोनो शक नहीं है। तो जब यह दोनों इसी तरह हो गया तो एमे कोनो शक नहीं है कि यह इस तरह नहीं होगा, मतलब नहीं होने का कोनो शक नहीं है, एकदम होगा ही होगा सौ परसेंट के गारंटी के साथ। तो हम लोग क्या किए हैं, इसको एक बार और देखेंगे, सबका वर्ग करके हम लोग ऐड कर दिए हैं, जोड़ दिए हैं, सबका वर्ग करके जोड़ दिए हैं। उसी तरह दो का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा चार, चार का वर्ग करेंगे हो जाएगा सोलह, तीन का वर्ग करेंगे हो जाएगा नौ, पाँच का वर्ग करेंगे हो जाएगा पच्चीस। अब हम लोग क्या करेंगे, सबको जोड़ेंगे तो चार और सोलह बीस होता है, बीस और नौ कितना होता है, बीस नौ उनतीस होता है। तो उनतीस में हम लोग किसको जोड़ेंगे, पच्चीस को यहाँ पे जोड़ देंगे। क्या होगा, नौ पाँच चौदह का चार हासिल एक, दो दो चार एक पाँच, यानी चौवन होगा। तो यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरे जाएंगे, चौवन भरे जाएंगे। तो अब हम लोग यहाँ पे भर थोड़े देंगे, देखेंगे कि ऑप्शन में चौवन है कि नहीं। तो देखिए ना ऑप्शन नंबर बी, बी में जो है चौवन है, यही इसका राइट आंसर होगा, इसमें कोनो शक नहीं है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है। अब दो ही क्वेश्चन मात्र बाकी है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ऐसे क्वेश्चन जब भी एग्जाम में आए तो हम लोग इसको हल कर लेंगे मात्र दो सेकंड में आसानी से, कब जब प्रैक्टिस करके एग्जाम में बैठेंगे तब। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है, इसको एक बार अच्छा से पढ़ेंगे और इसको आसानी से हल करेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर पाँच में कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से आपको लुप्त संख्या यानी फाइंड मिसिंग नंबर करना है। यानी यहाँ पे सत्ताईस इक्कीस पंद्रह दिया है, आपको बताना है कि यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है आप आखिर यहाँ पे क्या भरे जाएंगे। तो जब भी आप आपके सामने ऐसा क्वेश्चन आए तो आप इसको बनाएंगे आसानी से और फटाफट अपना जो है आंसर आपके सामने आ जाएगा। जैसे यहाँ पे सत्ताईस और इक्कीस है तो इसको जब हम लोग जोड़ेंगे तो इसके बराबर थोड़े आएगा, ये तो खुद छोटा है इससे। यदि हम लोग क्या करते हैं सत्ताईस में से इक्कीस को क्या करेंगे घटाएंगे तभी इसके बराबर नहीं आ पाएगा, क्योंकि सत्ताईस में से इक्कीस को घटाएंगे तो कम हो जाएगा, जबकि यहाँ पे पंद्रह है। हाँ, लेकिन हम यह कर सकते हैं कि सत्ताईस में से इक्कीस को घटाने पर क्या आ रहा है इसको देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे सत्ताईस घटाएंगे इक्कीस को, सात में से गया छः, दो दो खत्म, छः आया। इसमें से इसको घटाए तो आया छः। उसी तरह इसमें से इसको घटा के चेक करते हैं कि इसके बराबर आ रहा है कि नहीं। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, जैसे सत्ताईस में से इक्कीस को घटाए हैं वैसे ही इक्कीस में से किसको घटाएंगे, पंद्रह को। तो पंद्रह को घटाएंगे तो ग्यारह में से पाँच गया, क्योंकि एक में से पाँच हासिल लेगा ये, एक में से पाँच नहीं घटेगा तो, तो ग्यारह में से पाँच गया छः, ये दो है, एक हासिल दे दिया, एक में से गया खत्म। यानी दोनों को घटाने पर इसका आंसर अंतर जो है क्या आया है, छः आया, यहाँ पे छः आया। तो हम लोग पंद्रह में से इक्कीस में से पंद्रह को घटाए छः आया, तो पंद्रह में से किस चीज को घटाने पर छः आएगा, मान लीजिए यहाँ पे पंद्रह है तो इसमें से हम किसको घटाएंगे कि छः आ जाए, तो नौ को घटा लेते हैं तो क्या आएगा, छः आएगा, क्योंकि नौ छः पंद्रह होता है। यानी यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे क्या भरे जाएंगे, नौ भरे जाएंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे ऑप्शन में नौ है कि नहीं। देखिए ना ऑप्शन नंबर सी में जो है नौ है, यही इसका राइट आंसर होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छह क्या है। क्वेश्चन नंबर छह क्या है, इसको एक बार अच्छे से पढ़ेंगे, लास्ट क्वेश्चन है और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। ऐसा क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व वही बच्चे कर पाते हैं जो अच्छे से प्रैक्टिस करके जाते हैं। क्वेश्चन नंबर छह को एक बार अच्छे से पढ़ेंगे। कह रहे हैं क्वेश्चन नंबर छह में दिए गए विकल्पों में से आपको लुप्त संख्या फाइंड मिसिंग नंबर करना है, ज्ञात करना है। यहाँ पे सात चार दो उनहत्तर तीन नौ एक इक्यानवे दिया गया है, दो छः पाँच दिया गया है और यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह पे आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सी संख्या भरे जाएंगे, इन चारों ऑप्शन में से कौन से ऑप्शन सही होगा। तो इसके लिए आप देखिए यहाँ पे अंतर थोड़ा सा देखिए, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे सात है, चार है, दो है, अचानक उनहत्तर आ गया, ज्यादा हो गया है। उसी तरह तीन है, नौ है, एक है, अचानक इक्यानवे हो गया है। जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले जिसमें नीचे जो है ज्यादा संख्या रहे तो इसको ऐसे हम लोग आसानी से सॉल्व करेंगे। अगर यहीं इधर ज्यादा रहता तो इसको ऐसे हम लोग सॉल्व करते, आसानी से आंसर आपके सामने प्रकट हो जाता, आ जाता। तो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, ऊपर से नीचे की तरफ चेक करेंगे। तो यदि हम लोग सात और चार को जोड़ते हैं तो सात चार ग्यारह, ग्यारह चौदह पंद्रह होगा, गुना करेंगे तभी इसके बराबर नहीं होगा, क्योंकि सात चौका अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन। तो हम क्या बताएं आप लोग को, बार बार कहते हैं कि हम लोग जोड़ घटाव गुना वर्ग घन सब तरह से चेक करते हैं। तो यदि हम लोग सात का वर्ग करते हैं तो सात गुना सात यानी उनचास हो जाएगा। सात का वर्ग उनचास प्लस चार का वर्ग सोलह हो जाएगा, चार चौका सोलह और प्लस दो का वर्ग हो जाएगा चार। अब इसको ऐड करेंगे, इसको चार है लिखेंगे अच्छा से। जब इसको जोड़ेंगे तो चार छः दस नौ उन्नीस का नौ होता है, हासिल एक, एक और चार एक पाँच एक छः उनहत्तर होगा। इसका वर्ग करके जोड़ने पर उनहत्तर आया, जबकि यहाँ पे उनहत्तर दिया गया है। उसी तरह से हम लोग चेक करेंगे कि यहाँ पे उसको वर्ग करने पर, सबका वर्ग करने पर इक्यानवे आ रहा है कि नहीं। यदि आ गया तो इसको भी वैसे ही सॉल्व करेंगे बिना कोनो समस्या के। तो चलिए दो नंबर देख लेते हैं। यहाँ पे तीन और नौ का वर्ग करते हैं, तीन तिहाई नौ प्लस नौ का वर्ग इक्यासी प्लस एक का वर्ग एक ही होता है, आप लोग अच्छा से जानते हैं। तो इक्यासी और नौ यानी नौ इक्यासी को जोड़ेंगे होगा नब्बे, और नब्बे में एक जोड़ेंगे हो जाएगा इक्यानवे, जबकि नीचे देखिए ना इक्यानवे दिया गया है। तो उसी तरह से हम लोग क्या करेंगे, लास्ट वाला सॉल्व करेंगे बिना किसी झंझट के, आपके सामने आंसर आ जाएगा। दो का वर्ग हो जाएगा चार प्लस छः का हो जाएगा छत्तीस प्लस यहाँ पे क्या है पाँच का वर्ग हो जाएगा पच्चीस। सबको जोड़ेंगे पाँच छः ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह का पाँच हासिल एक, तीन दो पाँच एक छः पैंसठ होगा। यानी यहाँ पे जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे क्या भरेंगे, पैंसठ भरेंगे। अब देखेंगे ऑप्शन में यह है कि नहीं, तो देखिए ना ऑप्शन नंबर ए जो है आपका राइट आंसर होगा, क्योंकि ऑप्शन नंबर ए में जो है पैंसठ है। इस तरह से क्वेश्चन जब आपके सामने आए तो आप आसानी से सॉल्व करेंगे, इसमें कोनो शक नहीं है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे हम लोग अगला वीडियो में।